आईए आपको लेकर चलते हैं मिलवाने रिया और सिया से जहां रिया ने स्कोर के हैं 81% अपने 12th के एक्जाम्स में और सिया ने स्कोर के हैं 85% जहां रिया चूस करना चाहती थी interior designing पर वो चाहती थी एक secure future, corporate lifestyle इसलिए उसने चुना engineering over interior designing और दूसरी तरफ सिया जो बहुत शौर थी कि उसे best interior designer बना है city का future के बारे में तो नहीं जानती थी पर जनून था उसके सर पर interior designer बन कर बड़े बड़े घरों को सजाने का रिया corporate की job में पैसा, better lifestyle सब कुछ था उसके पास पर उसके साथ था stress, anxiety और रह रह कर वो अपने आपको बहुत misfit फील करती थी इस काम में और दूसरी तरफ सिया चोटे चोटे प्रोजेक्स पर अपना पैस देकर पाच सालों में उसने अपना नाम कमा लिया था कई कई दिन पूरा दिन पूरी रात काम करना पड़ता था पर कोई बात नहीं उस काम को तो वो enjoy करती थी और बार-बार कहती थी Thank God I choose this हम सब के माई में ये question बार-बार आता है हमारे, हमारे parents के, हमारे relative के कि हमें क्या career choose करना चाहिए career choose करते time हमें किन factors का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि जो भी हम career choose करते हैं वो हमारी life को एक direction देता है और आगे आने वाले time में हम अपने दिन में 10 से 12 घंडे उसी चीज में देते हैं तो ये factors को आप ज़रूर भ्यान में रखिए अपने career की choice करने से पहले जो हम mention करने वाले हैं इस video के अंदर तो इस video का target है 5000 life और अगर आपको ये video पसंदाए उसे share करना मन भूलेगा point number one and that is passion सबसे important है ये समझना कि passion का मतलब क्या होता है passion का मतलब होता है ऐसा काम जो आप करना चाहते हो life में इस हट तक कि अगर आपको उसके लिए salary भी ना मिले तब भी आप उस काम को करेंगे ऐसा काम जिसको आप कभी भी करते होए ठकेंगे नहीं चाहे आपको दिन में 10 घंटे ही क्यों ना करना पड़े आप उसे खुशी खुशी करेंगे और अगर कोई ऐसा काम है तो समझ आईए कि वो ही आपका passion है For example, अगर मेरा passion है कि मैं एक teacher बनूँ तो उससे related shortcomings like सुबह 5 बजे उठना, रात को 10 बजे सोना, एक regulated life जीना अगर मैं इन सब बातों को passionately deal करती हूँ इन सब बातों से तो मैं देखूंगे कि मैं बहुत अच्छा perform कर पाऊंगी teaching career के आपर अब आया question कि हम अपने parents को कैसे convince करें कि वो हमें अमारे passion को pursue करने दे इसके लिए आता है हमारा point number 2 So हमारा second point है potential और talent और skills Passion सिर्फ एक thought है अगर आप उस पर आगे work नहीं करते तो वो thought सिर्फ एक thought बन के रह जाता है Potential मतलब जो आपको करना तो अच्छा लगता है पर आप उस काम में बहुत अच्छे नहीं हो For example मैं doctor तो बनना चाहती हूँ पर doctor बनने के लिए जो skills required है जो competence required है वो मेरे अंदर नहीं है तो worry not इसका solution है कि आप वो skills को acquire कर सकते हैं आप उन्हें learn कर सकते हैं आप उन्हें जरूर सीख सकते हैं और अपने आपको हमेशा updated रख सकते हैं तो अगर आप आगे जाके photographer, writer, actor, director, content writer बनना चाहते हो तो आपको उससे related सारी skills acquire करनी होगी there are many websites जहाँ पे जाकर आप ऐसी छोटी-छोटी skills को acquire कर सकते हैं घर बैठी for example Udemy, for example Coursera, Skillshare, Simplify Learn ये ऐसी websites हैं जिन्वें जाकर आप different courses कर सकते हैं related to your interest area अब number third point जो है, जो है सबसे important point तो वो है कि what the world needs या what is the need in the market तो एक jigsaw puzzle की तरह अगर आपने ये सीख लिया कि कैसे अपने passion को, market की problem को solve करने के साथ आप जोड सकते हैं, तो आप life में बहुत successful बनोगे ये मैं नहीं कह रही, ये बहुत सारे life examples हैं हमारे सामने, वो कह रहे हैं like Mark Zuckerberg, जिन्होंने अपने passion को follow किया ताकि वो एक problem को solve कर पाए, लोगों को connect कर पाए like Steve Jobs, जिन्होंने अपने passion को follow किया like Warren Buffet, like Bill Gates, like Sanjeev Kapoor जिन्होंने इन सब लोगोंने अपने passion को follow किया ताकि वो market की कोई ऐसी problem को solve कर पाए जहां पे उन्हें opportunity लिखी, उन्होंने उस opportunity पे work किया और आज उन्होंने अपना नाम बनाया है history में क्यूंकि इन सब लोगों में एक चीज कॉमन थी और वो थी कि उनका attitude था of problem solving किसी भी problematic situation को वो problem की तरह नहीं देखते थे वो देखते थे कि वो कैसे उस situation के अंदर एक solution निकाल सकते है और कैसे उसके अंदर एक opportunity को ढूँन सकते है तो अगर आप अपने passion को, for example आपका passion है teaching आप उसको use कर सकते हैं market की एक बड़ी problem को solve करने में तो आप देखेंगे कि आप बहुत आगे निकल जाएंगे life में नंबर 4th point is money बहुत important है इस aspect को भी समझता अगर हम अपने mind में सिर्फ ये लेके चलेंगे कि हम कोई भी career की choice इसलिए कर रहे है क्योंकि इस career में बहुत सारा पैसा है तो आप देखेंगे आप उस career में आपको पैसा तो मिल जाएगा but satisfaction, fulfillment, achievement ये सब नहीं मिलेगा money is end result जो आपके पास जरूर आएगा पर अगर आप passionate भी एक काम को करोगे मैं ये भी जरूर मानती हूँ कि money is important और money जब आई की तभी आपका model एक sustainable, profitable model बनेगा और आप उसे जादा time तक pursue कर पाओगे कहते हैं कि you are a fool if you do something जो आपको पसंद नहीं है and you are intelligent अगर आप वो करते हैं जिसे आप बहुत enjoy करते हैं but you are a genius अगर आप वो करते हैं जो सबसे जादा needed है मतलब कि अपने passion को align करते हैं जो भी market की need है उसके साथ और ऐसा करने से आप लाइफ में बहुत जादा successful रहेगे I wish you all the very best for your decision I hope you like the video and don't forget to like, share and subscribe to A Better Life Bye Bye